One, two, three, come on!
Welcome to EduKativ.
Hello students, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ. और आज हम पढ़ेंगे 6th क्लास के साइंस का chapter 7, getting to know plants, यानी कि पौधों को जानिए। बच्चों, इससे पहले हम इस चैप्टर के कुछ पार्ट्स को अपनी डिफरेंट डिफरेंट वीडियो में कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप उन सभी वीडियोस को देख लीजिए ताकि आपको चैप्टर पूरा अच्छे से समझ में आ जाए। और ये इस चैप्टर का लास्ट पार्ट है। तो चलिए बिना किसी देरी के चैप्टर शुरू करते हैं। बच्चों, इस चैप्टर में हम प्लांट्स के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के बारे में पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने रूट के बारे में पढ़ा, ब्रांचेस के बारे में पढ़ा, स्टेम के बारे में पढ़ा, लीव्स के बारे में पढ़ा और आज हम पढ़ेंगे फ्लावर के बारे में, यानी कि फूल के बारे में। You are shown three branches of a rose in figure 7.19a, B and C. तो यहाँ आपको तीन फिगर्स दिखाई हुई हैं जो कि एक रोज़ की ब्रांच की हैं। Which one will help you to best to recognize the plant? तो कौन सी पिक्चर को देख के आप अच्छे से किसी प्लांट को पहचान सकते हैं? तो ये देखिए, जब आपको सी वाली फिगर है इसको देख के आप अच्छे से पहचान पा रहे हैं। Which color did you use for the flower in figure 7.19c? तो आपने जो ये फिगर बनाई है सी वाली, इसमें कौन सा कलर यूज़ किया है फ्लावर के लिए? Are all flowers colourful? तो क्या सभी के सभी फ्लावर जो होते हैं कलरफुल होते हैं? Have you ever seen flowers on grass, wheat, maize, mango और गुआवा? और क्या आपने घास के ऊपर, गेहूं के ऊपर, जो मक्का है, आम है और गुआवा है, उनके फ्लावर देखे हैं? आर दोज ब्राइटली कलर्स? क्या ये जो फ्लावर्स हैं वो ब्राइटली कलर्स के होते हैं? Let us study a few flowers. तो चलिए कुछ फ्लावर्स के बारे में पढ़ते हैं। अब दी हुई है हमें activity 10। We would require one bud and two fresh flower each of any of the following. तो हमें क्या चाहिए यहाँ पे? कोई एक बर्ड चाहिए और कोई भी दो फ्लावर चाहिए इनमें से, या धतूरे का, चाइना रोज़ का, मस्टर्ड का, ब्रिंजल का, लेडी फिंगर का, गुलमोहर का, इनमें से कोई भी दो फ्लावर ले लीजिए। Also a blade, a glass slide और a sheet of paper, a magnifying glass and water. और साथ ही साथ हमें एक ब्लेड चाहिए, एक ग्लास स्लाइड या शीट, पेपर की शीट चाहिए और एक मैग्नीफाइंग ग्लास और पानी चाहिए।
Observe figure 7.20 carefully. और जो हमारी नेक्स्ट फिगर है उसको आपको केयरफुली देखना है। Look at the prominent part of the open flower. और जो आपको इस फिगर में जो फ्लावर के पार्ट दिखाई दे रहे हैं इनको ध्यान से ऑब्जर्व करना है। These are the petals. तो ये देखिए जो बाहर ये पंखुड़ियाँ दिखाई दे रही हैं आपको, ये कहलाती हैं petals. Different flowers have petal of different colour. अलग अलग फ्लावर्स के अंदर अलग अलग फूलों में अलग अलग कलर की पेटल्स होती हैं। Where do you think the petals are in a close bud? तो जो ये क्लोज बड है, जो फर्स्ट वाली जो कली है, इसके अंदर आप क्या सोचते हैं कि ये पेटल्स कहाँ होंगी? Which is the most prominent part in a bud? और जो ये बड होती है इसका सबसे प्रोमिनेंट पार्ट कौन सा होता है? Did you see that this part is made of small leaf like structure? तो क्या आप देख रहे हैं कि जो ये पार्ट है इसका, ये छोटे छोटे पत्तियों जैसे स्ट्रक्चर से मिलके बना हुआ है। They are called sepals. और इन पत्तियों को क्या कहते हैं? सेपल्स। ये देखिए फिगर में यहाँ पे दिखाया भी हुआ है, सेपल्स और petals. Take a flower and observe its petal and sepal. तो यहाँ पे आप एक फ्लावर लीजिए और उनके सेपल और पेटल्स को ऑब्जर्व कीजिए। Now answer the following question. और उसके बाद यहाँ कुछ क्वेश्चन दिए हैं, उनके आंसर आपको देने हैं। How many sepals it have? तो जो आपके पास फ्लावर है उसको देख के आपको आंसर करने हैं कि उसमें कितने सेपल्स हैं। What are the colours of the petals and the sepal? और जो पेटल्स और सेपल्स हैं इनके कलर क्या क्या हैं वो भी बताने हैं आपको। How many petals does the flower have? और जो फ्लावर है उसके अंदर कितने पेटल्स हैं। Are they joint to one another, are they separate? और या वो जो सेपल्स हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं या अलग-अलग हैं। Do the flower with joint sepal have petals that are separate और दे आल्सो जॉइंट टुगेदर? तो जो ये सेपल्स हैं क्या वो फ्लावर के साथ या पेटल के साथ जुड़े हुए हैं या उनसे अलग-अलग हैं। Fill the table based on the observation of the whole class. तो क्लास के सभी बच्चे ये ऑब्जर्वेशन करेंगे और जो आगे हमें टेबल दी हुई है 7.3 उसको फिल करेंगे। Add observations to this table from a field trip to a locally where there are plants with flowers. तो आप ये ऑब्जर्वेशन किसी ट्रिप पे जाएं तो वहाँ से भी कंप्लीट कर सकते हैं जहाँ की अलग-अलग फ्लावर वाले प्लांट होंगे। Fill the last two columns later. और जो लास्ट के दो कॉलम दिए हैं उनको फिर से फिल कीजिए। To see the inner part of the flower clearly you have to cut it open if its petals are join.
और अगर जो फ्लावर के पेटल्स हैं वो जुड़े हुए हैं तो हमें इनके पेटल्स को जो जुड़ी होती है इनको कट करना होगा। For example in datura and other bell shape flower the petals have to be cut length wise. तो कुछ ऐसे भी प्लांट होते हैं जिनकी बेल शेप, शेप के फ्लावर्स होते हैं, तो उनके पेटल को लेंथ वाइज लंबाई में कट करना होगा। और spread so that the inner part can be seen clearly, और इसको फैला देंगे जिससे कि हमें जो अंदर के पार्ट है, आंतरिक पार्ट है, वो आसानी से देख पाएँ। Remove the sepals and petals to see the other parts, और धीरे धीरे जो फ्लावर के सेपल्स हैं और पेटल्स हैं इनको रिमूव करेंगे जिससे कि हम इसके और पार्ट्स को भी देख सकें। Study the figure 7.22 carefully. अब जो हमें आगे एक फिगर दी हुई है 7.22, इसको आपको ध्यान से देखना है और उसके बाद it shows different kind of stamen present different flowers. तो इसमें हमें दिख रहा है कि यहाँ पर अलग-अलग फ्लावर में अलग-अलग तरह के स्टेमन्स होते हैं। Can you recognise the two part of stamen in your flower? तो क्या अपने फ्लावर में आप दो तरह के स्टेमन को पहचान सकते हैं? How many stamens are there in your flower? तो अपने फ्लावर में देखिए और बताइए कि आपके फ्लावर में कितने स्टेमन्स हैं। Draw one stamen and label its part. तो आपको एक स्टेमन की पिक्चर ड्रॉ करनी है और उसके पार्ट्स की लेबलिंग भी करनी है। इस तरह से ये देखिए, ये स्टेमन को ड्रॉ किया गया है, इसके पार्ट कौन-कौन से हैं, फिलामेंट और एंथर। तो इस तरह से आपको भी ड्रॉ करना है। The inner most part of flower is called the pistil. और जो सबसे अंदर वाला जो पार्ट होता है फ्लावर का उसे कहते हैं पिस्टिल। ये देखिए इस फ्लावर में नीचे दिखाई दे रही है, ये सबसे अंदर वाला जो ग्रीन कलर का पार्ट है ये है pistil. If you can not see it completely remove the remaining stamen. और अगर आप इसको ध्यान से देख नहीं पा रहे हैं तो जो बाकी के स्टेमन हैं उनको भी हटा दीजिए। Identify the part of the pistil with the help of figure 7.24। और जो पिस्टल के जो पार्ट हैं उनको आइडेंटिफाई करने के लिए आप फिगर 7.24 की मदद ले सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पे पिस्टल के पार्ट दिखाए गए हैं, कौन-कौन से। सबसे ऊपर देखिए स्टिग्मा, उसके बाद स्टाइल और नीचे ओवरी। तो इस तरह से आप इनको पहचान सकते हैं। Draw a neat label diagram of the pistil of your flower. तो आप अपने जो फ्लावर है उसके पिस्टल का भी एक नीट एंड क्लीन डायग्राम बनाइए और उसको लेबल कीजिए इस तरह से ही। अब है next activity, activity 11। Let us now study the structure of ovary. तो अब चलिए जो ओवरी होती है किसी भी फ्लावर में उसके बारे में हम स्टडी करते हैं। It is the lower most and swollen part of the pistil. तो जो ये ओवरी है ये सबसे नीचे वाला और कुछ उभरा हुआ पार्ट होता है पिस्टल के अंदर। ये आपको ऊपर फिगर 7.24 में दिखाया भी हुआ है कि नीचे जो उभरा हुआ सा पार्ट है वो आपको दिख रहा है कि ओवरी है। We will cut this part of to study what is inside. तो अब इसको हम स्टडी करने के लिए क्या करेंगे, इसको कट कर लेंगे कि इसके अंदर क्या है। लुक एट फिगर 7.25। तो हमें आगे फिगर दी हुई है 7.25 ए और बी, तो उसको हम केयरफुली देखेंगे और उसको समझेंगे कि जो फ्लावर की जो ओवरी होती है उसको कट करने के बाद अंदर से क्या दिखाई देता है। ये देखिए, आपको इस तरह से कट करना है। Cut the ovary in two different ways as shown in figure 7.25। तो जो ये फिगर हमें दिखाई दे रही है, इन दो तरीकों से हम किसी फ्लावर की ओवरी को कट कर सकते हैं। To prevent them from drying, put a drop of water on each of two pieces of the ovary you have cut. और ये सूखे ना, इसके लिए हम इसके ऊपर कुछ बूंदें पानी की डालते रहेंगे। अब देखिए, कट करने के बाद आपको अंदर से ये ओवरी इस तरह दिखाई दे रही है और जो ये राउंड राउंड से आपको शेप दिखाई दे रही है, ये हैं इसके ओव्यूल्स। अब यहाँ देखते हैं हमें क्या दिया है। Observe the inner part of the ovary using lens. तो जो इनर पार्ट है ओवरी के, उनको लेंस को यूज़ करके हमें इनको देखना है। Do you see some small beads like structure inside ovary? तो क्या आपको छोटे-छोटे कुछ बीड्स के तरह के स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं ओवरी के अंदर? इन्हें कहा जाता है ओव्यूल। ये देखिए जो यहाँ पे दिखाए भी हुए हैं, ये हैं ovule. Draw and label the inner part of the ovary in your notebook. तो अब आपको क्या करना है, जो आपका प्लांट है उसकी ओवरी का जो इनर पार्ट है उसको ड्रॉ करना है अपनी नोटबुक में। Try to find out the names of as many flowers as you can by asking the gardener और एनी अदर पर्सन। तो अब आप जितने फ्लावर हो सकते हैं आपसे उनके नाम पहचानने की कोशिश करेंगे, या आपके आसपास कोई गार्डनर है या कोई और व्यक्ति है जो आपको पहचान बता सकता है तो उनसे आप पूछ सकते हैं। Remember not to pluck more flower than you need. और आपको ये याद रखना है ज़रूर कि आपको आवश्यकता से ज़्यादा फ्लावर्स बिल्कुल भी नहीं तोड़ने हैं। Based on what you have filled in table 7.3 answer the following question. और जो आपने टेबल फिल की है ऊपर 7.3 उसके बेसिस पे आप इन क्वेश्चन के आंसर देंगे। Do all flower have sepal, petal, stamen and pistil? तो क्या सभी फ्लावर के सेपल, पेटल और स्टेमन और पिस्टल होते हैं? Are there flowers that do not have one और मोर ऑफ this? तो क्या कुछ ऐसे फ्लावर्स भी हैं जिनमें से इनमें से एक या एक से ज़्यादा चीज़ें ना हो?
Are there flowers which have part other than this? या कुछ ऐसे भी फ्लावर के पार्ट हैं जो इसके अलावा होते हैं? Did you find any flower which has no difference between sepal and petal? और क्या आपको कोई ऐसा फ्लावर भी मिला जिसमें सेपल और पेटल्स में कोई भी डिफरेंस नहीं है? Do you, did you find any flower in which the number of stamen is different from the number of petals? तो क्या आपको कोई ऐसा फ्लावर भी मिला है जिसमें जो स्टेमन के नंबर हैं वो पेटल से डिफरेंट हों? Do you now agree that the structure of the flower is not always the same? तो क्या आप इन सब बातों से को समझने के बाद आप इस बात से एग्री करते हैं कि जो फ्लावर का स्ट्रक्चर है हमेशा सेम नहीं होता है? The number of sepal, petal, stamen and pistil may also be different in different flowers. और अलग-अलग फ्लावर्स में ही सेपल के, पेस्टल, पेटल्स के, स्टेमन के और पिस्टल के अलग-अलग नंबर्स हो सकते हैं। Some of this part may even be absent at times, और इनमें से कुछ पार्ट किसी फ्लावर में एब्सेंट भी हो सकते हैं। We have studied some features and function of leaves, stem and roots. तो हमने कुछ फंक्शंस पढ़े यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के प्लांट के, जैसे कि लीव्स के पढ़े, स्टेम के पढ़े और रूट के पढ़े। We studies the structure of different flower, और साथ ही साथ हमने जो फ्लावर है, पुष्प होता है, उसके स्ट्रक्चर के बारे में भी स्टडी की। We will learn about the function of flower in higher classes. तो जब हम बड़ी क्लासेस में हो जाएंगे, हायर क्लासेस में, तो वहाँ पर इनके फंक्शन के बारे में और ज़्यादा पढ़ेंगे। We will also learn about fruit in higher classes. और इसके साथ ही साथ हम फ्रूट्स के बारे में भी अपनी बड़ी क्लासेस में अगली कक्षाओं में पढ़ेंगे। तो बच्चों, ये था हमारे चैप्टर 7 जो कि कंप्लीट हो गया है। आई होप आप च-, आप सभी को चैप्टर समझ में आया होगा। अगर चैप्टर समझ में आया है, वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आप ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं, जो भी टॉपिक आपको कन्फ्यूज़न क्रिएट कर रहा है उसको ज़रूर बताइए, उसी के लिए आपके नेक्स्ट वीडियो आपको मिल जाएगी। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारी सभी वीडियोज़ आपको टाइम पर मिलती रहेंगी और आपका सिलेबस पीछे नहीं रहेगा, कंप्लीट टाइम से हो जाएगा। और अभी के लिए बस यही कहूँगी, घर पे रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.
One, two, three, come on!
Come on, come on.